किसी भी लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या प्रारंभिक परीक्षा के लिए नोट्स बना रहे हैं तो एक जैसा फॉर्मेट रखें। जैसे योजना आयोग पूछे, राष्ट्रीय विकास परिषद पूछे, सीबीआई पूछे, सीवीसी पूछे, संघ लोक सेवा आयोग पूछे, चुनाव आयोग पूछे, कुछ भी पूछे, एक जैसा पैटर्न रखो। अब वो पैटर्न कैसे हो सकता है? वो ये पैटर्न हो सकता है, जैसे सबसे पहले तो आप ये कहो इसकी स्थापना किस साल के अंदर हुई, फिर आप बताओ कार्यपालिका के आदेश से हुई, विधायिका के आदेश से हुई या संविधान में इसका उल्लेख है, और संविधान में उल्लेख है तो कोष्टक में अनुच्छेद बता दो, इस अनुच्छेद के अंदर है। दूसरी बात, तीसरी बात बताओ कि इसकी जो स्थापना हुई किसकी सिफारिश पर हुई। जैसे मान लो संथानम कमेटी है, संथानम कमेटी के आधार पे सीवीसी की स्थापना हुई है ना। लोकपाल की बात करो तो आप कह सकते हो प्रशासनिक सुधार आयोग है, उसकी सिफारिश पर इसकी स्थापना हुई है ना। इसी तरीके से सीबीआई है तो सीबीआई की स्थापना किस कमेटी की सिफारिश पर हुई, फिर उसके कार्यों की चर्चा करो, प्रतिवेदन की चर्चा करो। तो ये एक जैसा पैटर्न रखना आपको। जैसे संघ लोक सेवा आयोग है ना, संघ लोक सेवा आयोग पे आपको लिखना, तो वही बात है कि साहब स्थापना कब हुई, 1919 के अधिनियम के तहत स्थापित है, ठीक है। हुई कब साहब, के साहब 24 के अंदर हुई, ठीक है। किस भाग के अंदर उल्लेख है, कि साहब 315 के अंदर संविधान के अंदर है ना, अनुच्छेद लिख दो और साथ में भाग भी लिख सकते हो, भाग 14 के तहत है ना। तो इस तरीके एक फ्रेमिंग रखो, फिर बताओ कि साथ के इस अनुच्छेद के तहत स्थापित, ठीक है। फिर बताओ जिसका कार्य लोक सेवाओं में भर्ती, पदोन्नति, सेवा संबंधी मामलों में अनुशासनात्मक सलाह देना है ना, और प्रतिवेदन पेश करना। फिर अनुच्छेद किस अधिनियम के अनुच्छेद के तहत प्रतिवेदन पेश किया जाता है उसका उल्लेख दे दो। तो चाहे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग पूछे, राष्ट्रीय महिला आयोग पूछे, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन पूछे, उत्तर एक जैसा होगा ना, एक जैसा पैटर्न होगा, तो आपको ना तो नोट्स बनाते समय परेशानी होगी, ना मुख्य परीक्षा में आपको उत्तर लिखते समय प्रॉब्लम होगी। चुनाव आयोग पूछ ले तो वही बात, एक ही पैटर्न, कब स्थापना हुई, क्या साहब इस साल के अंदर स्थापित, संविधान से, संविधान के द्वारा स्थापित है, संवैधानिक निकाय है, तो सब अनुच्छेद 324 अनुच्छेद का उल्लेख कर दो। फिर उसके कार्यों को, और कार्यों की जब दोस्तों परिभाषा दो ना, तो देखो लगभग सारी संस्थाओं की एक जैसे से कार्य होते हैं, क्योंकि जो नाम है वैसे ही कार्य होंगे ना। जैसे चुनाव है तो सिंपल मत लिखोगे चुनाव करवाना, नहीं, चुनाव से संबंधित कार्यों का निर्देशन, नियंत्रण, मतलब भाषा के अंदर ही क्यों, फ्रेमिंग के अंदर फ्लो होना चाहिए, सीधी सीधी भाषा नहीं होनी चाहिए। जैसे मान लो आप बता रहे हो कि साहब सीबीसी बता रहे हो भ्रष्टाचार के मामलों को देखना, ऐसा नहीं बिल्कुल, मतलब सत्यनिष्ठा, एक फ्रेमिंग ऐसी हो जिसके अंदर भाषा के अंदर प्रवाह हो, है ना, बहुत सारे पॉइंट आ जाए। जैसे कि लोक सेवा आयोग, अब आपने एक काम दे दिया भर्ती, तो लोक सेवा आयोग का काम सिर्फ भर्ती थोड़ा ही है, है ना। पदोन्नति, सेवा शर्ती मामलों में, सेवा शर्तों से संबंधित मामलों में सलाह भी देता है, अपनी रिपोर्ट पेश करता है। तो इस तरीके से आप लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा के लिए, चाहे UP-PCS की बात हो, एमपी PCS की बात हो, ऐसे तैयारी करो।